हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Ganesh study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, CRPF Constable Tradesman और टेक्निकल भर्ती परीक्षा 2023 बम्पर वैकेंसी निकल चुकी है 9212 पदों पे। 27 मार्च से आपके फॉर्म फिलअप शुरू हो चुके हैं। परीक्षा तिथि आपकी घोषित कर दी गई है, 1 से 13 जुलाई 2023 तक आपकी परीक्षा ऑनलाइन रहने वाली है। पिछली बार का पेपर कवर करेंगे, प्रीवियस ईयर के पेपर कवर करेंगे CRPF ट्रेड्समैन परीक्षा 2023 के लिए। ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। ये पेपर आपको यूट्यूब पे कहीं भी नहीं मिलेगा। अगर आपने CRPF ट्रेड्समैन परीक्षा 2023 की प्रिपरेशन करनी है तो आप इस वीडियो में ध्यान से अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम सेक्शन ए में सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन कवर करेंगे 1 से लेकर 15 तक। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? वो फाउंडेड आत्मीय सभा। देखिए दोस्तों, जो आत्मीय सभा है इसकी जो स्थापना की गई थी वो राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी। तो इस क्वेश्चन का right answer option number A रहेगा। अगर आपको इस वीडियो में से किसी भी क्वेश्चन का राइट आंसर पता हो तो आप साथ साथ कमेंट बॉक्स में हमें अपना राइट आंसर बता सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि चंद्रमा पर मानव भेजने वाला प्रथम देश कौन सा था? Which was the first country to send man to the moon. तो चंद्रमा पर मानव भेजने वाला जो प्रथम देश था वो था यूएसए, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका था। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि with which sports is Sunil Chhetri related. Sunil Chhetri का संबंध किस खेल से है? देखिए दोस्तों, बात करते हैं अपने सुनील छेत्री के बारे में। तो जो सुनील छेत्री है ये फुटबॉल के खेल से संबंधित है। B number option will be the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि Madhubani is the folk art style of where. Madhubani कहाँ की लोक कला शैली है? देखिए दोस्तों, जो मधुबनी लोक कला शैली है ये भारत के बिहार राज्य की क्या है, एक लोक कला शैली है। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि गुगली शब्द किस खेल से संबंधित है? With which game is the term googly associated. देखिए दोस्तों, जो गुगली शब्द है ये क्रिकेट के खेल से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि जनसंख्या के अनुसार भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? Which is the largest state of India according to population. तो जनसंख्या के अनुसार भारत का जो सबसे बड़ा राज्य है वो कौन सा है? उत्तर प्रदेश है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर रहेगा। अगर एरिया वाइज बात करें, क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग बात करें तो सबसे बड़ा कौन सा हो जाएगा? राजस्थान राज्य हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि महात्मा बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए थे? Where did Mahatma Buddha give maximum sermons. तो महात्मा बुद्ध ने अपने जो सर्वाधिक उपदेश दिए थे वो आपके श्रावस्ती में दिए थे। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। देखिए दोस्तों, अगर आपको CRPF ट्रेड्समैन परीक्षा 2023 क्रैक करनी है, जो कि 1 से तेरह जुलाई तक चलेगी। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, एक काम करना होगा, इस पूरे वीडियो को एंड तक वॉच करना होगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। हो सके जिस क्वेश्चन को आप स्किप करोगे वही एग्जाम में पूछ लिया जाएगा, इससे आपका ही नुकसान रहने वाला है। तो पूरी वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा और वीडियो में कराए गए सभी क्वेश्चनों को एंड तक रटते हुए चलिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन में पूछा जा रहा है कि कलपकम परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ स्थित है? Where is the Kalpakkam nuclear power station located? तो कलपकम जो परमाणु ऊर्जा केंद्र है ये स्थित आपके तमिलनाडु में। D number option will be the right answer. अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि विधानसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? How many years is the tenure of Vidhan Sabha? तो विधानसभा का जो कार्यकाल होता है ये पांच वर्षों का होता है। आप मेरे को लोकसभा और राज्यसभा का कार्यकाल भी जरूर एक बार कमेंट करके बताइएगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि प्रथम विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था? When did the first world war start? तो प्रथम जो विश्व युद्ध है ये शुरू हुआ था उन्नीस सौ चौदह में। D number option will be the right answer. अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि अजंता और एलोरा की गुफाएं कहां स्थित है? Where are the caves of Ajanta and Ellora located? Ajanta और एलोरा की जो गुफाएं हैं वो कहां पे स्थित है? तो ये भारत के महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि नीति आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? In which year was the NITI Aayog established? देखिए दोस्तों, जो नीति आयोग है इसकी जो स्थापना हुई थी वो एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को हुई थी और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो भारत के प्रधानमंत्री ही होते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि विश्व मानवाधिकार दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? On which date the World Human Rights Day is celebrated? तो जो विश्व मानवाधिकार दिवस है ये दस दिसंबर को क्या है मनाया जाता है। देखिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि काफ़ी मेहनत से ये प्रीवियस ईयर पेपर आपके लिए प्रिपेयर किया गया है। तो इस बात पे वीडियो को लाइक करना तो बनता है। लाइक करने के साथ साथ सभी दोस्तों को वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा और इस पूरे वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा अगर आपको इस बार एग्जाम में नौकरी पक्की करनी है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि कपास के लिए कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपजाऊ होती है? Which soil is most fertile for cotton? तो कपास की खेती के लिए जो सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी होती है वो होती है काली मिट्टी, ब्लैक क्ले। ठीक है, right answer option number D रहेगा। नेक्स्ट सेक्शन हम बी कवर करेंगे, जहां पे आपको सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन कवर कराए जाएंगे सोलह से लेकर तीस तक। चलिए शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि what is the number of groups in the periodic table. आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितनी होती है? तो आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितनी होती है?
18 होती है। B number option will be the right answer. अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वो डिस्कवर्ड रेडियम, रेडियम की खोज किसने की थी? देखिए दोस्तों, रेडियम की जो खोज है वो मैडम क्यूरी ने की थी। तो इस क्वेश्चन का right answer option number D रहेगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय जो रासायनिक प्रयोगशाला है यानी कि नेशनल केमिकल लेबोरेटरी है, ये लोकेटेड है पुणे में। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि हाइड्रोजन के कुल कितने समस्थानिक है? How many isotopes of hydrogen are there. तो हाइड्रोजन के समस्थानिकों की अपनी बात करें तो इनकी जो संख्या होती है वो तीन होती है। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि किसे तत्कालीन हार्मोन कहा जाता है। देखिए दोस्तों, जो तत्कालीन हार्मोन है ये एड्रेनलिन हार्मोन को कहा जाता है। Right answer for this question option number D रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? Where are red blood cells made. तो लाल रक्त कणिकाओं का जो निर्माण होता है वो अस्थि मज्जा यानी कि बोन मैरो में होता है। Correct answer option number C रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि कौन सा अम्ल लाल चींटियों में उपस्थित होता है? Which acid is present in red ants. तो लाल जो चींटियां होती हैं उनमें कौन सा अम्ल उपस्थित रहता है? तो इनमें फॉर्मिक एसिड पाया जाता है। Right answer option number A रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि शक्ति की एसआई इकाई क्या है? What is the SI unit of power. तो शक्ति की अपने एसआई यूनिट की बात करते हैं तो ये हो जाएगी वाट। प्रतिरोध की क्या होती है? ओम होती है। विभवांतर की क्या होती है? वोल्ट होती है। आवेश की क्या होती है? कूलम्ब होती है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि प्रकाश के वेग को सबसे पहले मापा था। The velocity of light was first measured by. तो प्रकाश के वेग को सबसे पहले मापा गया था रोमर ने। ठीक है दोस्तों, right answer option number A रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि मीनामाता रोग किसके कारण होता है? What causes Minamata disease. Minamata जो रोग है ये मरकरी यानी कि पारा के कारण होने वाला एक रोग है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है केल्विन डैश मापने की इकाई है। Kelvin is the unit of measurement of. Kelvin के द्वारा जो मेजर किया जाता है वो मेजर किया जाता है टेम्परेचर यानी कि तापमान को। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि प्रकाशीय तंतु प्रकाश के किस सिद्धांत पर कार्य करते हैं? On which principle of light do optical fibre work. प्रकाशीय जो तंतु होते हैं ये आपके टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शंस यानी कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पे क्या है कार्य करते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एमआरआई मशीन में किस तरंग का प्रयोग किया जाता है? Which waves is used in MRI machine. तो एमआरआई मशीन में आपके option number D magnetic waves यानी कि चुंबकीय तरंग का क्या है प्रयोग किया जाता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि जब लोहे में जंग लगता है तो उसका भार क्या रहता है? When iron rusts its weight. जब लोहे में जो जंग लगता है तो इसका जो वेट है वो इंक्रीज्ड हो जाता है, बढ़ जाता है। Correct answer option number B रहेगा इस क्वेश्चन का। फाइनल क्वेश्चन आज की इस वीडियो का क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि कौन सी धातु मुक्त अवस्था में पाए जाते हैं? Which metals are found in free state. तो देखिए दोस्तों, वह धातु जो मुक्त अवस्था में पाई जाती है वो है सोना, चांदी और प्लेटिनम। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर रहेगा all of the above, option number D. ठीक है दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में CRPF tradesman का प्रीवियस ईयर पेपर कवर किया। आपने वीडियो को यहाँ तक देखा, बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।